नमस्कार, आप देख रहे हैं janbhawanatimes, आपके साथ मैं हूं अंकिता। भारत ने इतिहास रचते हुए 18 नवंबर को देश में पहली बार सफलतापूर्वक प्राइवेट रॉकेट लॉन्च कर दिया। अंतरिक्ष की दुनिया में इसी के साथ ही भारत ने एक नए अध्याय की शुरुआत की। सबकी निगाहें उस वक्त श्रीहरिकोटा के सतीश धवन स्पेस सेंटर पर टिकी हुई थी, जहां से प्राइवेट रॉकेट विक्रम एस को सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया। हैदराबाद की निजी कंपनी स्काई रूट एरोस्पेस ने vikram s rocket का निर्माण किया है। इस रॉकेट को इसरो की मदद से लॉन्च किया गया। पवन कुमार चांदना ने साल 2018 में sky root aerospace startup company की शुरुआत की थी और महज चार साल में vikram s rocket को लॉन्च करने में सफल हुए। पवन कुमार चांदना के लिए ये सफर इतना आसान नहीं था। उन्होंने इसरो की नौकरी छोड़कर अपने साथी नागा भारत डाका के साथ मिलकर स्काई रूट एरोस्पेस कंपनी की शुरुआत की थी। दोनों की मेहनत रंग लाई और इन्होंने देश को पहला प्राइवेट रॉकेट दिया। आईआईटी के छात्रों के लिए इसरो की अच्छी खासी नौकरी छोड़कर अपनी कंपनी शुरू करना बेहद मुश्किल था। जब उन्होंने कंपनी की नींव रखी तो वो बस यही चाहते थे कि भारत के स्पेस प्रोग्राम को रफ्तार देते हुए अपना प्राइवेट रॉकेट लॉन्च कर सकें। उन्हें अंतरिक्ष नीतियों के बारे में जानकारी थी, तो वही उम्मीद थी कि अगर वो कामयाब हो जाते हैं तो सरकार का ध्यान देश में स्पेस टेक्नोलॉजी प्लेयर्स की संख्या में बढ़ोतरी करने पर होगा। इससे न केवल इस सेक्टर में विकास होगा बल्कि अंतरिक्ष में भारत की धाक भी बढ़ेगी। mission prarambh की सफलता के बाद पवन और नागा की तुलना एलन मस्क के स्पेस एक्स से की जा रही है। दुनिया के सबसे रईस शख्स एलन मस्क की कंपनी स्पेस एक्स ने साल 2008 में पहली बार प्राइवेट तौर पर विकसित लिक्विड फ्यूल रॉकेट लॉन्च किया था। बत्तीस साल के पवन कुमार चांदना का रुझान हमेशा से ही रॉकेट और स्पेस साइंस की तरफ रहा है। उन्होंने आईआईटी खड़गपुर से मैकेनिकल इंजीनियरिंग की और जब वो मास्टर्स कर रहे थे तब नासा के एक प्रोग्राम में काम करने का मौका मिल गया। इसरो में नौकरी के दौरान ही उनकी मुलाकात नागा के साथ हुई। दोनों एक साथ विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र में काम कर रहे थे। यहाँ पर चांदना साइंटिस्ट थे तो वही नागा एवियोनिक्स इंजीनियर के तौर पर नियुक्त थे। बस इसी दौरान इनकी दिलचस्पी रॉकेट लॉन्चिंग और मशीनरी की ओर बढ़ने लगी। तभी उन्होंने नौकरी छोड़ने का फैसला ले लिया और स्पेस कमर्शियल इंडस्ट्री के बारे में जानकारी हासिल करने लगे और फिर शुरुआत हुई स्पेस रूट की। चांदना और नागा मिलकर vikram s rocket से ज्यादा बड़ा रॉकेट लॉन्च करने की तैयारी कर रहे हैं। उनका ये रॉकेट विक्रम एस से पांच गुना बड़ा होगा। इन दोनों की सफलता और अंतरिक्ष में भारत की धमक को लेकर आपकी क्या राय है, जरूर बताइए। जुड़े रहिए janbhawanatimes के साथ। नमस्कार।